हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। So my name is Keshav Katoch. So HP patwari के लिए जो है वो हाईली डिमांड जो है वो बच्चों की तरफ से है कि नया बैच जो है वो आपका कब आएगा, क्योंकि पटवारी का बैच 2 जो है वो ऑलमोस्ट फुल हो चुका है। तो इसीलिए हम आपके लिए HP studies आपके लिए लेकर आए हैं HP patwari का बैच 3। देखिए, HP patwari की पोस्ट जो है वो आपकी कभी भी जो है वो आ सकती है, तो आप सभी को उसके लिए पहले ही जो है वो प्रिपेयर करना पड़ेगा और पहले ही आपको प्रिपरेशन अपनी इतनी स्ट्रांग रखनी पड़ेगी कि जब भी आपका एग्जाम आए तो आप उसको फर्स्ट अटेम्प्ट में जो है वो क्रैक कर लें। तो इसीलिए हम आपके लिए लेकर आए हैं HP patwari का बैच 3। सो इस वीडियो में हम जानेंगे कि एक्चुअल में पैटर्न जो है वो आपका क्या रहेगा, सिलेबस आपका क्या रहेगा और कोर्स की कुछ डिटेल्स को भी मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। तो देखिए, आपका जो पहले अगर हम हिमाचल पटवारी की भर्ती की बात करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की करें तो 10+2 एग्जामिनेशन या फिर आपकी रिकॉग्नाइज बोर्ड ऑफ एजुकेशन और यूनिवर्सिटी से जो है वो आपकी स्कूलिंग जो है वो होनी चाहिए। स्पोर्ट्स कैटेगरी के लिए भी यहाँ पे जो है वो इन्होंने एक जो प्रोविजन जो है वो रखा गया है और उम्र जो है वो 18 से 45 साल रखी गई है और अपर एज लिमिट जो SC, ST और OBC को हमेशा जो मिलती है रिजर्वेशन के तौर पे वो 50 इयर्स की जो है वो यहाँ पे दी गई है। सो इसमें काफी हद तक जो है वो मैक्सिमम क्राउड जो है वो इसमें जो है वो फॉर्म को जो है वो भर सकता है। अब अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो सिलेक्शन प्रोसीजर देखो यहाँ पे कई सारे चेंजेस जो है वो हुए जब HPSSC जो है वो आपका भंग हुआ और उसके बाद HPPSC आया, तो आपको पेपर 1 और पेपर 2 के तौर पे जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि किस तरीके का आपका पेपर होगा। सेम जो है वो यहाँ पे भी आपको नए पैटर्न के तौर पे जो है वो पेपर देखने को मिलेगा। पेपर 1 आपको देखने को मिलेगा जो कि आपका एक क्वालिफाइंग नेचर में होगा और जिसमें आपको 4 सब्जेक्ट्स जो है वो यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जिसमें हिमाचल जीके, अगर आप HP Himachal के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उसमें आपको HP GK एक ऐसे कोर एक सब्जेक्ट है जो कि आपको हमेशा देखने को मिलेगा और ये एक ऐसे एक डिसाइडिंग फैक्टर भी होता है कि अगर आप हिमाचल का पेपर क्लियर करना चाहते हैं तो आपको HP GK भी अच्छे से आनी चाहिए। इसके साथ साथ आपको इंटरनेशनल और नेशनल अफेयर्स जो है वो यहाँ पे आपको पूछे जाएंगे, जिसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन बच्चों को भी है कि भाई एक्चुअल में इस सेक्शन में आएगा क्या, तो इसमें आपको स्टैटिक जीके और इसके साथ साथ आपको यहाँ पे करंट अफेयर्स जो है वो पूछे जाएंगे। इसका अभी तक इन्होंने एक सैंपल पेपर हमें नहीं भेजा है, तो हम यही अनुमान लगा रहे हैं क्योंकि इन्होंने general knowledge of national international affair जो है वो बोला गया है। इसके साथ साथ आपको हिंदी 20 मार्क्स की आएगी, उसके साथ साथ आपको इंग्लिश जो है वो यहाँ पे तो लैंग्वेज के दोनों मतलब 40 मार्क्स का आपका जो लैंग्वेज है हिंदी और इंग्लिश, इससे क्वेश्चन आएगा। तो पेपर 1 क्वालिफाइंग है, नेगेटिव मार्किंग भी है और 35% आपको इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स भी चाहिए। और अगर आप पेपर 2 में तभी आप आ सकते हैं अगर आपने पेपर 1 क्वालिफाई किया है। और पेपर 2 में भी अगर दो बच्चों के मार्क्स अगर सेम होते हैं तो पेपर 1 के ही मार्क्स जो है वो जुड़ते हैं। इसके लिए हमने हमारा रुद्र बैच स्पेशल पेपर 1 के लिए बैच 2 भी हमारा लॉन्च हो चुका है। तो जो बच्चे सिर्फ पेपर 1 की तैयारी करना चाहते हैं वो उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात रहती है पेपर 2 की, तो पेपर 2 का सिलेबस अभी तक जो है वो सरकार या फिर कमीशन के द्वारा कहीं से भी नहीं दिया गया है, बट कहा जा रहा है कि एक तरीके से आपका जो पेपर 2 है वो एग्जाम के तौर पे अलग अलग एग्जाम्स होंगे, जैसे JIT का अलग पेपर है, बाकी चीज़ों का अलग पेपर होता है, तो उसके हिसाब से अलग अलग सिलेबस जो है वो पेपर 2 का होगा यहाँ पे। बट मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके का आप बात करें तो मैथ्स और आपका यहाँ पे HP GK, ठीक है, हिंदी, इंग्लिश, ठीक है, और आपका GS part जो होता है ये सारा आपका जो है वो इसमें इन्वॉल्व रहेगा, वो भी पेपर 2 में रहेगा। एक्चुअल में क्या किया है इन्होंने जो आपका पहले सिलेबस था वो ऑलमोस्ट आपका वही है, बट अब इन्होंने क्या किया उसको डिवाइड कर दिया है थोड़ा सा क्लियरिटी लाने के लिए या फिर कोई धांधली ना हो, इसलिए उन्होंने जो है वो ये एक तरीके से पेपर 1 पेपर 2 में किया, बट ऑलमोस्ट सिलेबस आपका सेम रहेगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी जिसके कोई नंबर नहीं होगा, नो नंबर्स आपके यहाँ पे होंगे, कोई नंबर आपके इंक्लूड नहीं होगा, और उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। बट इसके लिए आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी पेपर 1 और पेपर 2 के लिए, और उसी में हम आपकी हेल्प करेंगे। अभी जो आपको कोर्स मिलेगा उसमें टोटली एक बड़े अच्छे तरीके से आपको एक सिस्टमेटिक वे में जो लेक्चर्स मिलेंगे तो आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। अब अगर बात करते हैं हम syllabus for the HP patwari, जब अगर हम सिलेबस की बात कर रहे हैं तो मैंने सेम वही बात आ गई कि अर्थमेटिक में आपको यहाँ पे कोई भी हायर मैथ यहाँ पे आपको नहीं आएगा। जैसे आपने देखा होगा फॉरेस्ट गार्ड के पेपर में आपने देखा होगा कि वहां पे आपको ट्रिग्नोमेट्री और मेंसुरेशन के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, बट यहाँ पे आपको सिंपल अर्थमेटिक जो है वो आपको यहाँ पे पूछा जाएगा। हिंदी इंग्लिश आपको आएगी और जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाएंगे। जनरल नॉलेज में पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी हो गया आपका, इकोनॉमिक्स आपका हो गया, एनवायरमेंट हो गया, ये सारी चीजें आपको पेपर 2 में भी पूछी जाएंगी और पेपर 1 का सिलेबस भी आपके सामने ही है। यहाँ पे आपने हिमाचल जीके जरूर रिकॉर्ड करनी है। जब मैं जनरल नॉलेज की बात कर रहा हूँ तो पेपर 2 में आपको जो है वो HP GK के क्वेश्चन भी जो है वो देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें पूरे कोर्स की, अब बात करते हैं तो कोर्स की जो डिटेल्स है वो मैं आपको बताऊंगा, वन बाय वन डिस्कस करते हैं। देखो पहले ये ऑनलाइन और रिकॉर्डेड क्लासेस, ये लाइव क्लासेस नहीं, ये रिकॉर्डेड बैच होगा जिसमें आपको वीडियोस जो है वो वन बाय वन जो है वो मिलेंगी। अब वीडियो आपको कैसे मिलेगी ये मैं आपको बता देता हूँ। देखो आपको एक क्लैरिटी के तौर पर बता देता हूँ कि हमारा एक टाइम टेबल होता है, सेट होता है। टाइम टेबल जो है वो हमारा हर मंडे को जो है वो लॉन्च हो जाता है। तो आपको जो मिलेगा वो आपको वीकली जो है वो टाइम टेबल देखने को मिलेगा। तो मतलब आपको वीकली टाइम टेबल जो है वो मिलेगा। वीकली टाइम टेबल में क्या होगा, आपको पूरे वीक की क्लासेस जो है वो बता दी जाएंगी कि ये क्लास आपकी होगी। तो आपको हर दिन जो है वो 3 क्लासेस जो है वो देखने को मिलेंगी। सो 3 क्लासेस आपको देखने को मिलेंगी डेली बेसिस पे, और इसका जो आपको पूरा मिलेगी कौन सी क्लास होगी वो आपको टाइम टेबल वाले सेक्शन में जाके आपको हर मंडे को टाइम टेबल चेंज होता है या फिर वही टाइम टेबल कंटिन्यू होता है कि वही 3 क्लासेस या 3 सब्जेक्ट्स आपके चल रहे हैं, तो वन बाय वन करके आपको मिलेगी, इकट्ठी नहीं मिलेंगी आपको, one by one time table के तौर पे मिलेंगी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि टाइम टेबल आपको जरूर देखना है। उसके साथ साथ आप देखेंगे लाइव डाउट सेशन आपका रहता है। अब ये एक ऑनलाइन कोर्स है और ऑनलाइन कोर्स में हमेशा ये होता है कि बच्चे या रिकॉर्डेड बैच है हमारा तो इंटरेक्शन नहीं होता टीचर के साथ। तो हर सैटरडे हर सैटरडे को हमारा 5:30 PM पे हमारा लाइव बैच होता है। ये आपको ऐप के अंदर ही होगा, ऐप के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो 5:30 PM पे हमारा हर सैटरडे को डाउट सेशन होता है। अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हो। इसका एक और सोल्यूशन में हमने निकाला कि फ्राइडे को आप हमें हमारा डाउट जो अपना आपका जो डाउट है वो हमें बताइए। अगर तो वो वर्बली सॉल्व हो जाएगा तो टीचर आपको वर्बली सॉल्व करवा देगा, बट अगर उसमें कोई एक्सप्लेनेशन की जरूरत है तो आप लाइव सेशन में आके भी उसको सॉल्व या रिजॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अपडेटेड नोट्स आपको देखने को मिलेंगे, टॉपिक वाइज आपको एमसीक्यूज, हर टॉपिक के साथ आपको प्रैक्टिस एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे। जो आपका ये कोर्स है ये हिंदी एंड इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको देखने को मिलेगा। जो नोट्स आपको मिलेंगे वो दोनों मीडियम में देखने को मिलेंगे। पीडीएफ नोट्स जो आपको यहाँ पे मिलेंगे उनको आप डाउनलोड कर सकते हो, किसी भी शॉप से निकाल के हार्ड कॉपी को निकाल सकते हो। उसके साथ साथ आपको जो टेस्ट दिए जाएगा या टेस्ट सीरीज आपको दी जाएगी इन दी एंड, वो भी आपकी हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में आपको देखने को मिलेगी। तो दोनों जो बच्चे हिंदी और इंग्लिश मीडियम के वो इस कोर्स को जो है वो बाय कर सकते हैं। डेली करंट अफेयर, ये मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, ये एक स्पेशल चीज हम आपको दे रहे हैं कि देखो, एक तो करंट की जो है वो आपको जो है वो वीडियो जो है करंट की जो लाइव क्लास है वो आपको 6 PM पे जो है वो हमारे चैनल पे HP studies पे जो है वो देखने को मिलती है। उसके साथ साथ हमारे जो पेड बैचेज है उसमें हम आपको एक वीकली लेक्चर भी जो है वो देते हैं, जिसमें डिटेल में टीचर जो है वो आपको समझाते हैं पूरे वीक के करंट अफेयर्स, जो कि आपके लिए बेटर है। और उसी के साथ साथ डेली आपको करंट अफेयर की एक पीडीएफ जो है वो डेली बेसिस पे आपको थ्योरेटिकल वे में आपको एक्सप्लेनेशन के साथ जो है वो आपको पीडीएफ नोट्स भी जो है वो करंट अफेयर के जो है वो मिलते हैं। तो आपको करंट अफेयर जो है बड़े अच्छे तरीके से जो है वो आपको दिए जा रहे हैं, क्योंकि पेपर 1 और पेपर 2 दोनों में आपके करंट अफेयर जो है वो आने हैं, ठीक है ना। तो इसके साथ ये करंट अफेयर्स हो गया, टेस्ट सीरीज हो गया, हिंदी इंग्लिश दोनों में topic wise MCQ update notes, ये सारी चीजें आपको इसी कोर्स के अंदर मिलेंगी। अगर आपको कोर्स से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है तो आप 7814846248 पे भी हमें जो है वो कॉल कर सकते हैं, ठीक है। सो अब कोर्स जो है वो आपका कब स्टार्ट होगा? कोर्स आपका जो है वो स्टार्ट होगा आपका 16 अगस्त 2023 से आपका ये कोर्स की क्लासेस जो है वो शुरू हो जाएंगी। पहली 3 सब्जेक्ट्स आपके यहीं से शुरू हो जाएंगे। पहली क्लास आपको 10 बजे मिलेगी, 10:30 बजे सुबह मिलती है, फिर 11:30 मिलती है, फिर शाम को 5:30 बजे मिलती है। ये तीनों क्लासेस आपको मिलेंगी और नोट्स भी आपको जो है वो उसी दिन जो है वो आपको मिल जाएंगे। इसके साथ कोर्स का ड्यूरेशन देखो 3 to 4 months हमने रखा है, बट 4 मंथ्स हमने मैक्सिमम टाइम यहाँ पे बताया कि बीच में छुट्टियां वगैरह भी होती हैं, जैसे आपका 15 अगस्त जो है वो आएगा, बट अभी हमने कोर्स तभी हमने 16 अगस्त को किया है, बट बीच में कहीं पे भी जन्माष्टमी आती है, रक्षाबंधन आता है, तो इस तरीके के जो है हॉलीडेज होते हैं, यहाँ पे आपकी जो है वो क्लासेस जो है वो नहीं होंगी। तो उस वजह से आपकी 4 मंथ्स का जो है वो यहाँ पे जो है वो हमने इसका जो पूरा शेड्यूल बनाया है वो 4 मंथ्स का बनाया है। उसके बाद वैलिडिटी टिल एग्जाम तक है, मतलब जब तक एग्जाम नहीं होता है तब तक आप इसकी वीडियोस का जो है वो देख सकते हैं। कोर्स आपका 4 मंथ्स में कंप्लीट हो जाएगा, बट वीडियोस को आप बार बार कंटिन्यूसली हमारी ऐप के अंदर जो है वो देख सकते हैं। फीस स्ट्रक्चर देखो 1200 जो है वो अभी 3000 है, इसमें आपको जो है वो 1200 में आपको ये कोर्स मिलेगा। तो 1200 रुपीज फॉर the ये सारी चीजें जो मैंने आपको बताई हैं सारी 1200 के अंदर है।
आपका कोर्स 4 मंथ में खत्म होगा, बट आप 1200 के तौर पे ये मान के चलिए कि आप जब तक एग्जाम नहीं होता तब तक आप वीडियोस को देख सकते हैं। तो अराउंड आपका जो है ये 1 ईयर तक तो आपको जो है वो वीडियोस मिलेंगी मिलेंगी। उसके बाद भी अगर आपको क्या बोलते हैं पेपर आगे चलता है या फिर आपके दोबारा पेपर आता है तो तब तक आप इसको वीडियो का आनंद जो है वो ले सकते हैं, इन वीडियो को बार बार देख सकते हैं। तो कोई डाउट है तो 7814846248 पे भी आप हमें जो है वो कॉल कर सकते हैं। इस नंबर को नोट डाउन कर लो कि कभी भी आपको जो डाउट होता है, हमें जो आपने डाउट हमें भेजने भी है वो भी इसी नंबर, ऑफिशियल नंबर पे हमें भेजने हैं, ठीक है। सो 1200 में आपको ये फुल कोर्स जो है वो आपको मिल जाएगा। आपने करना क्या है, अब आपको ये कोर्स मिलेगा कैसे कैसे? पहली चीज तो क्या है कि आप हमें कॉल करके भी ये कोर्स ले सकते हैं। अगर आप हमें कॉल करके नहीं, बिल्कुल डायरेक्टली हमें चाहते हैं तो आप निम्बस करियर ऐप पे जाइए। निम्बस करियर ऐप को आपने डाउनलोड करना है और वहां पे आप साइन अप करें। अगर आपने ऑलरेडी, क्योंकि 1000 से ज्यादा बच्चों ने जो है वो हमारी ऐप को डाउनलोड किया है, तो अगर आपने डाउनलोड कर लिया फिर तो सीधा के सीधा आप कोर्स में जाइए, ठीक है। कोर्स में आप जाएंगे तो वहां पे आपने सिंपल पटवारी का बैच 3 ज्वाइन करना है, ठीक है। आपने वहां बैच 1 भी होगा, बैच 2 भी होगा, बट आपने बैच 3 में जाना है और बैच 3 पे जब आप क्लिक करेंगे तो सबसे अच्छी चीज जो है वो हमने आपके लिए दी है, that is your demo lectures. आपको वहां पे डेमो लेक्चर्स देखने को मिलेंगे। तो these demo lectures are free. कुछ बच्चों को होता है कि सर हम कैसे पढ़ाते हैं, हम देखना चाहते हैं, तो आप डेमो लेक्चर्स को लगाइए और वहां पे आपको पूरा दिया गया है कि हर सब्जेक्ट का डेमो लेक्चर है, किस तरीके के टीचर आपको जो है पढ़ाएगा। हालांकि बेस्ट चीजें जो है वो आपने यूट्यूब पे ही देख ली कि हम किस तरीके से आपको पढ़ाते हैं, कितने एफर्ट्स आपके लिए लाते हैं। तो ये एक पूरा कोर्स आपके लिए डेमो लेक्चर्स को लगाइए और डायरेक्टली आप बाय now करके यहाँ से यूपीआई के थ्रू या पेटीएम के थ्रू आप यहाँ डायरेक्टली पेमेंट भी कर सकते हैं। उसकी स्लिप भी आपको विद जीएसटी जो है वो यहाँ पे जनरेट होकर जो है वो मिल जाएगी। तो सिंपल वे में आप इस कोर्स को जो है वो बाय कर सकते हैं। बट अगर आपको लगता है कि आपको कोर्स बाय करने में थोड़े से डाउट आ रहे हैं तो 7814846248 पे भी आप हमें जो है वो कॉल करके इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। या कोई और इंक्वायरी आपकी होगी तो आप तब भी हमें जो है वो कॉल करके जो है ये बैच को ले सकते हैं, या इस बैच से रिलेटेड या कोई और अदर प्रॉब्लम आपको आ रही है या किसी भी चीज़ से पढ़ने से रिगार्डिंग जो आपको प्रॉब्लम आ रही है। कई मैसेजेस बच्चों को इस तरीके से आते हैं कि सर करंट अफेयर नहीं होने कहाँ से करें या HPG के कहाँ से करें, तो इस तरीके से भी आप हमारे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये डिटेल सभी जो मेरी टीम है उसके द्वारा आपके लिए बहुत बेस्ट तरीके से जो है वो आपको HP patwari के लिए जो है बैच बनाया गया है, इसको ज्वाइन कीजिए और अपना जो गवर्नमेंट एग्जाम का सपना है, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय बनने का जो आपका सपना है उसको पूरा कीजिए। तो ये बैच स्टार्ट हो रहा है आपका 16 अगस्त 2023 से, तो आप जो भी बच्चे हैं फर्स्ट पहले ही आप इसमें जो है वो रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। क्लासेस आपकी 16 अगस्त से स्टार्ट होंगी, सो जल्द ज्वाइन कीजिए। Thank you very much, all the best.